India post office payment bank की तरफ से एक बहुत ही अच्छी भर्ती यहाँ पे निकल के आई हुई है, जिसमें कि आप लोग का जो ऑनलाइन आवेदन है उसको यहाँ पे शुरू कर दिया गया है। और यहाँ पे जो पद आप लोग का रहने वाला है वो एग्जीक्यूटिव का आप लोग का जो पद है वो यहाँ पे रहने वाला है। और ये जो बहाली है ये ऑल इंडिया वैकेंसी रहने वाला है, हर एक स्टेट में जो है ये वैकेंसी आप लोग यहाँ पे निकाला गया है। अब किस तरीके से ये बहाली होने वाला है, क्या जो है इसकी प्रक्रिया रहने वाली है, किस तरीके से आप लोग को ऑनलाइन अप्लाई करना है, सब कुछ मैं आप लोग को जो है स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। तो वीडियो को आप जो है पूरा जरूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले अगर आपने जो है इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे आपको सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, उसको दबाकर जरूर जो है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए ताकि और भी जो लोग होंगे उनको यहाँ पे जानकारी मिल पाएगा और हम भी आपके लिए इसी तरीके की जो अच्छी अच्छी वीडियो है वो हमेशा लाते रहेंगे। चलिए हम आप लोग यहाँ पे दिखाते हैं कि किस तरीके से ये वैकेंसी निकल के आया हुआ है और क्या जो है ये बहाली यहाँ पे रहने वाला है। तो यहाँ पे देखिए मेरे पास जो है ऑफिशियल नोटिस पड़ा हुआ है और यहाँ पे आप लोग का जो है इस वैकेंसी के बारे में जानकारी दिया गया है। यहाँ पे देखिए जानकारी दिया हुआ है कि इंगेजमेंट ऑफ ग्रामीण डाक सेवक from department of post to IPPB as executive. तो यहाँ पे एग्जीक्यूटिव का आप लोग का पद रहने वाला है और यहाँ पे आप लोग का जो वैकेंसी है उसका जो ऑनलाइन आवेदन है वो ग्यारह दस से आप लोग यहाँ पे शुरू कर दिया गया है और उसके बाद जो लास्ट डेट आप लोग यहाँ पे रहने वाला है वो इकतीस दस यहाँ पे रहने वाला है। इकतीस दस तक आप लोग यहाँ पे जो है अप्लाई कर पाइएगा। अब यहाँ पे आप नीचे आइएगा तो देखिए टोटल जो आप लोग का पोस्ट रहने वाला है वो तीन सौ चौवालीस जो पद है वो आप लोग यहाँ पे रहने वाला है। और उसके बाद जो है यहाँ पे आप लोग का सारा जानकारी दिया हुआ है कि किस स्टेट में जो है कितना बहाली आप लोग यहाँ पे रहने वाला है। तो यहाँ पे देखिए बिहार में जो टोटल आप लोग का वैकेंसी है वो बीस वैकेंसी यहाँ पे रहने वाला है और भी सारा जानकारी यहाँ पे दिया हुआ है, आप चाहें तो इसको पढ़ सकते हैं। एग्जीक्यूटिव का जो जॉब प्रोफाइल है वो क्या रहने वाला है, क्या काम आप लोग यहाँ पे करना होगा वो जानकारी यहाँ पे दिया हुआ है। साथ में यहाँ पे एज लिमिट, मिनिमम क्वालिफिकेशन आप लोग का बताया गया है। तो यहाँ पे कम से कम आप लोग जो है ग्रेजुएशन किए हुए तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज आप यहाँ पे समझिए कि मिनिमम जो है दो साल का आप लोग का एक्सपीरियंस होना चाहिए जीडीएस में, यानी कि अगर आप ग्रामीण डाक सेवक हैं तभी आप यहाँ पे अप्लाई कर पाइएगा। और यहाँ पे जो सैलरी रहेगा वो तीस हजार रुपये आप लोग का जो सैलरी है वो यहाँ पे रहने वाला है। फिर नीचे आप लोग को और भी जानकारी है किस तरीके से यहाँ पे जो है बहाली होने वाला है। एप्लीकेशन फीस सात सौ पचास रुपये यहाँ पे जो है आप लोग का रहने वाला है। साथ में और भी जानकारी है, आप चाहें तो उसको पढ़ सकते हैं। अब बात करते हैं कि इसके लिए आप लोग को ऑनलाइन अप्लाई कहाँ से करना है या फिर जो ये नोटिफिकेशन है ये आपको कहाँ से डाउनलोड करना है। तो उसके लिए आपको करना क्या है, आपको सीधे अपने गूगल में जाना है। गूगल में जाकर आप लोग को लिखना है वाई टी ऋषि। यहाँ पे देखिए जो वाई टी ऋषि आपको दिख रहा है ये आप लोग अपने गूगल में लिखिएगा। सबसे पहला जो लिंक मिलेगा उस पर क्लिक करके आपको जो है इस वेबसाइट पर आना है। उसके बाद जैसे आप जो है इस वेबसाइट पर आइएगा, थोड़ा सा आप नीचे कीजिएगा तो यहाँ पे लेटेस्ट अपडेट का ऑप्शन है और यहाँ पे देख पाओगे IPPB Executive recruitment 2024 यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। इस पे आपको जो है क्लिक करना है। कुछ इस तरीके से आप लोग को पोस्ट यहाँ पे ओपन हो जाएगा। अब आप लोग को नीचे आना है, मैंने जो पूरा जानकारी यहाँ पे दे रखा है, सारा जो है डिटेल आप लोग यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। सबसे नीचे आप यहाँ पे कीजिएगा तो एक जो है लिंक आप लोग को देखने को मिलेगा, इंपॉर्टेंट लिंक्स का यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा और फॉर ऑनलाइन अप्लाई का लिंक है, क्लिक पे क्लिक करके यहाँ से आप लोग को अप्लाई करना है। चेक ऑफिशियल नोटिफिकेशन का ऑप्शन है, क्लिक पे क्लिक करके यहाँ से आप जो नोटिस है उसको यहाँ पे डाउनलोड कर पाइएगा। तो यहाँ पे मान लीजिए फॉर ऑनलाइन अप्लाई का जो लिंक है इस पर क्लिक पे क्लिक करते हैं तो कुछ इस तरीके से आप लोग का जो वेबसाइट है वहाँ पे ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे click here for new registration का ऑप्शन है, इस पर आपको जो क्लिक करना है। कुछ इस तरीके से आप लोग का जो वेबसाइट है वहाँ पे ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे छह स्टेप आप लोग वहाँ पे कंप्लीट करना होगा।
सबसे पहले यहाँ पे जो है फर्स्ट नेम लिखना है, फिर कंफर्म करना है आप लोग को फर्स्ट नेम, फिर यहाँ पे जो मिडिल नेम है तो मिडिल नेम लिखिएगा, नहीं तो इसको छोड़ दीजिएगा। लास्ट नेम आप लोग यहाँ पे डालना है, कंफर्म करना है लास्ट नेम, फुल नेम जो है ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाएगा। फिर यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डालना है, कंफर्म करना है मोबाइल नंबर, फिर यहाँ पे अपना ईमेल आईडी डालना है, उसके बाद यहाँ पे कंफर्म करना है अपना ईमेल आईडी, और ये जो कैप्चा है ये कैप्चा यहाँ पे आपको डालकर जो है सेवन नेक्स्ट पे आपको क्लिक कर देना है। अब ईमेल डालने में जो थोड़ा सा आप लोग यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, मान लीजिए आपका at the rate Gmail dot com है तो यहाँ पे डोमेन जो है इसमें आप लोग को जी मेल डॉट कॉम सेलेक्ट करना है और यहाँ पे अपना जो ईमेल है वो आप लोग वहाँ पे लिखना है, बाकी at the rate Gmail dot com जो है वो आप लोग वहाँ पे छोड़ देना है और यहाँ पे फुल ईमेल आप लोग वहाँ पे लिखना है। तो मैं यहाँ पे जो इसको फिल करता हूँ, उसके बाद आगे नेक्स्ट स्टेप आप लोग यहाँ पे फोटो और सिग्नेचर का आएगा, जहाँ पे कि आप लोग को अपना जो फोटो और सिग्नेचर है उसको आप लोग वहाँ पे अपलोड करना होगा। फिर नेक्स्ट में आप लोग का डिटेल यहाँ पे मांगा जाएगा, आप लोग का जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है ये सब आप लोग का डिटेल मांगा जाएगा। फिर प्रीव्यू का ऑप्शन आएगा, फिर आप लोग को डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए बोला जाएगा और फिर आप लोग वहाँ पे पेमेंट करना होगा। तो ये सारा जो स्टेप है वो आप लोग वहाँ पे रहने वाला है। तो मैं यहाँ पे जो डिटेल फिल करता हूँ उसके बाद आगे आपको दिखाता हूँ। अब नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से आ जाएगा। ऊपर में आप लोग का रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड आप लोग वहाँ पे शो कर देगा, आप चाहें तो इसको कॉपी कर सकते हैं। फिर आप लोग को नीचे आना है, नीचे आने के बाद यहाँ पे आप लोग को अपना जो फोटो है वो फोटो आप लोग वहाँ पे अपलोड करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको जो टिक करना है, फिर आप लोग वहाँ पे जो सिग्नेचर है वो सिग्नेचर अपलोड करना है, इसको टिक करना है और नेक्स्ट पे जो आपको क्लिक कर देना है। मैं इसको यहाँ पे जो अपलोड कर लेता हूँ, उसके बाद दिखाता हूँ। अब यहाँ पे फोटो और सिग्नेचर अपलोड करने के बाद नेक्स्ट ऑप्शन आप लोग यहाँ पे आ जाएगा डिटेल्स का। अब यहाँ पे आप लोग को अपना डिटेल डालना है। सबसे पहले यहाँ पे क्वालिफिकेशन और जो एक्सपीरियंस का आप लोग का डिटेल है वो आप लोग यहाँ पे डालना है। करंटली आप जो किस स्टेट में यहाँ पे काम कर रहे हैं वो आप लोग को बताना है। तो मान लीजिए बिहार में कर रहे हैं तो बिहार आप लोग को बताना है। डीपीओ डिवीजन यानी कि अभी आप किस डिवीजन में काम कर रहे हैं वो आप लोग को बताना है। आप जो है करंटली यहाँ पे ग्रामीण डाक सेवक हैं या फिर नहीं है वो आप लोग को बताना है। तो हैं तो यहाँ पे यस कीजिएगा, अगर नहीं है तो यहाँ पे नो कर दीजिएगा। उसके बाद आप लोग को यहाँ पे नीचे आना है और यहाँ पे आप लोग को बताना है कि आप जो है IPPB के साथ यहाँ पे काम कर रहे हैं, कुछ भी काम कर रहे हैं, जैसे कि यहाँ पे जो है बिजनेस एसोसिएट हैं या फिर एग्जीक्यूटिव है, कुछ भी कर रहे हैं, अगर कर रहे हैं तो यस कीजिएगा, नहीं तो आप यहाँ पे नो कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आप लोग को बताना है कि आप जो है कौन सा स्टेट जो यहाँ पे चाहते हैं, किस स्टेट में काम करना चाहते हैं, तो वो आप लोग यहाँ पे बताना है। तो मान लीजिए बिहार में करना चाहते हैं, कौन सा बैंक में यहाँ पे करना चाहते हैं तो वो आप लोग यहाँ पे बताना है, किस जिला में आप लोग को करना है। तो जो भी आपको जिला यहाँ पे अच्छा लगता है, जहाँ जहाँ पे भी बहाली आया हुआ रहेगा वो आप लोग वहाँ पे शो कर देगा, वो आप लोग वहाँ पे जो सेलेक्ट करना है। तो मान लीजिए मैंने जो है दो जिला यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया है। फिर कैटेगरी आप लोग को बताना है, जो भी कैटेगरी आप लोग का रहेगा। फिर आप लोग को बताना है कि क्या आप जो विकलांग हैं, अगर हैं तो यस कीजिएगा, नहीं तो आप यहाँ पे नो कीजिएगा। फिर आप लोग को जो नीचे आना है, नीचे आने के बाद यहाँ पे आप लोग को पूछा रहा है कि क्या आप यहाँ पे जो विकलांग हैं, अगर हैं तो यहाँ पे डालिएगा, नहीं तो आप इसको जो छोड़ दीजिएगा, नो कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे जो है आप लोग को रिलीजन बताना है कि आप जो है किस रिलीजन से हैं। तो मान लीजिए हिंदू हैं तो हिंदू यहाँ पे डालेंगे, जो भी आपका रिलीजन रहेगा वो आप बता दीजिएगा। फिर यहाँ पे एक्स सर्विसमैन है, अगर है तो यस कीजिएगा, नहीं तो आप यहाँ पे नो कीजिएगा। फिर यहाँ पे आप लोग को बताना है कि रिलीजियस माइनॉरिटी कम्युनिटी से आप आते हैं, मान लीजिए आप यहाँ पे माइनॉरिटी हैं तो यहाँ पे यस कीजिएगा, नहीं तो आप यहाँ पे नो कीजिएगा। फिर यहाँ पे जो नेशनलिटी आप लोग को बताना है तो यहाँ पे फिर यहाँ पे इंडियन आप लोग को सेलेक्ट कर देना है। फिर यहाँ पे जो स्टेट है वो स्टेट अपना सेलेक्ट करना है, जो भी स्टेट आप लोग का पड़ता है। फिर यहाँ पे सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन कहाँ आप जो एग्जाम देना चाहते हैं, तो जहाँ पे भी आप लोग का सेंटर बना हुआ रहेगा उसका नाम आप लोग को आप शो कर देगा, आप लोग वहाँ पे जो सेलेक्ट करना है। फिर यहाँ पे पर्सनल डिटेल आप लोग वहाँ पे डालना है, डेट ऑफ बर्थ सबसे पहले आप लोग वहाँ पे सेलेक्ट करना है, जो भी डेट है, मंथ है, उसके बाद ईयर जो भी आप लोग का पड़ता है वो ईयर आप लोग वहाँ पे बताना है। उसके बाद यहाँ पे जो है आप लोग को जेंडर बताना है कि आपका जेंडर मेल फीमेल जो भी रहेगा वो आप लोग वहाँ पे बताना है। उसके बाद यहाँ पे बताना है कि आप जो है अगर जुड़वा भाई बहन है तो यस कीजिएगा, नहीं तो यहाँ पे नो कीजिएगा। फिर आप लोग को नीचे आना है, नीचे आने के बाद यहाँ पे फादर्स नेम डालना है, मदर्स नेम डालना है, फिर यहाँ पे एड्रेस आप लोग को लिखना है। फिर अगर सेम एड्रेस आप लोग का है कॉरेस्पॉन्डेंस तो यहाँ पे जो है आप टिक कीजिएगा, ऑटोमेटिक जो है सेम हो जाएगा। फिर यहाँ पे आप लोग का फीस शो कर देगा कि सात सौ पचास रुपये आप लोग का फी लगने वाला है। तो यहाँ पे वैलिडेट योर डिटेल पे क्लिक करके सेवन नेक्स्ट पे आपको क्लिक करना है। फिर आप लोग यहाँ पे पेमेंट मांगा जाएगा, पेमेंट आप लोग को करना है। पेमेंट करने के बाद आप लोग का प्रीव्यू आएगा, प्रीव्यू आपको चेक कर लेना है। अगर सब कुछ आप लोग का सही रहता है तो आप लोग यहाँ पे जो डॉक्यूमेंट है वो अपलोड करने के लिए बोला जाएगा। जैसे कि आप लोग का टेंथ ट्वेल्थ का मार्कशीट यहाँ पे अपलोड करने के लिए बोला जाएगा, ग्रेजुएशन का मार्कशीट अपलोड करने के लिए बोला जाएगा। और जीडीएस में अगर आप लोग का बहाली आया हुआ है तो हो सकता है कि आप लोग का जो कॉल लेटर है वो भी आप लोग का अपलोड करने के लिए बोला जाए, तो वो आप लोग वहाँ पे अपलोड करना होगा। उसके बाद आप लोग वहाँ पे जो है सबमिट कर देना है। तो ये जो है पूरा स्टेप बाय स्टेप मैंने आप लोग को दिखा दिया है। इस तरीके से आप लोग वहाँ पे अप्लाई करना है, सब कुछ मैंने आप लोग वहाँ पे दिखा दिया है। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक इस वीडियो को, सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को, साथ ही शेयर इस वीडियो को ताकि और भी लोग को जानकारी मिल सके। हम मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।